RPF RPSF recruitment 2020-21। नमस्कार दोस्तों, आरपीएफ की तरफ से 18,000 पदों पर मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट के लिए एक बड़ा रिक्रूटमेंट करने जा रहा है। दोस्तों, इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जल्द ही यहाँ पे जारी होने वाला है। इसको लेकर इस बार आपकी जो अलग अलग वैकेंसीज कितनी है, एज क्राइटेरिया क्या रहेगा, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, कब से कब तक आपके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होंगे, इसको लेकर पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में डिटेल से बताने वाले हैं कि आखिर आपका नया नोटिफिकेशन जिसका इंतजार लगातार अभ्यर्थियों का हो रहा है कि वैकेंसी आएगी, उसमें मेल कैंडिडेटों की वैकेंसी कितनी आएगी, जबकि फीमेल कैंडिडेट की इस बार की जो वैकेंसी है वो कितनी आएगी। तो दोस्तों, इसको लेकर सारी जानकारी आपको इस वीडियो में डिटेल से बताने वाले हैं। वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाला है। आप वीडियो के अंत तक आप जरूर बने रहिएगा, साथ वीडियो को लाइक कर दे और चैनल पे अगर आप पहली बार आए हो तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको आरपीएफ और आरपीएसएफ रिक्रूटमेंट 2020-21 से रिलेटेड हर प्रकार की अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचते रहे। तो दोस्तों, यहाँ पर रेलवे की तरफ से देख, यहाँ पर मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेटों की 18,000 के लगभग एक नया रिक्रूटमेंट करवाया जा रहा है, जिसमें आपके आरपीएफ और आरपीएफ के साथ ही आरपीएसएफ की भी वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी। इसमें यहाँ पर मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेटों की वैकेंसी आएगी। 50% वैकेंसी है वो फीमेल कैंडिडेट की भी रिजर्वेट रखी गई है। दोस्तों, मैं आपको सारी जानकारी दिखा देता हूं एक बार। दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हो रेलवे करेगा 18,000 जवानों की भर्ती। बिल्कुल 18,000 जवानों की भर्ती रेलवे करने जा रहा है। ऐसे में सभी अभ्यर्थी जो नई भर्ती दो हज़ार बीस इक्कीस की जो रेलवे की भर्ती आने वाली है, क्योंकि 18,000 वैकेंसी रेलवे की सिक्योरिटी को देखते हुए, रेलवे की सिक्योरिटी बढ़ाने के लिए रेलवे ने बहुत ही पहले यहाँ पर आज से 3 से 4 महीने पहले ही रेलवे ने बताया था कि 18,000 जवानों की भर्ती है वो करवाई जाएगी। दोस्तों, इस भर्ती को लेकर मैं पूरी जानकारी आपको बता देता हूं कि कैसे कैसे आपका सिलेक्शन प्रोसेस होगा, कितनी कितनी वैकेंसीज आपकी होगी, मेल कैंडिडेट की वैकेंसी कितनी है, फीमेल कैंडिडेट की वैकेंसी कितनी है। तो दोस्तों, यहाँ पर रेलवे में जो 18,000 पदों पर आपकी भर्ती होने वाली है, इसमें जवानों की जल्द ही यहाँ पर बहाली की जाएगी। इसमें पहली बार महिलाओं के लिए भी सीटें सुरक्षित कर दी गई है। 50% वैकेंसी है वो महिला कैंडिडेटों के लिए रिजर्वेट रखी गई है। साथ ही बहाली के इच्छुक अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन करेंगे। यहाँ पर कुछ दिनों पहले भोपाल में देश भर के मुख्य वाणिज्य प्रबंधकों की एक बैठक हुई थी और इसमें दक्षिण पूर्वी जोन के जो मुख्य वाणिज्य प्रबंधक शामिल हुए। उन्होंने बैठक में रेलवे की सुरक्षा का मुद्दा छाया रहा और कहा कि ट्रेनों और यात्रियों के अनुपात में जो सुरक्षा जवानों की संख्या है वो काफ़ी ज़्यादा कम है और महिला जो सुरक्षा कर्मी है उनकी संख्या तो बहुत ही कम है। अगर वैकेंसी बढ़ाई जाएगी, वैकेंसी आपकी यहाँ पर 18,000 की आती है तो इनमें 50% मतलब 9,000 वैकेंसी अकेली फीमेल कैंडिडेट की होने वाली है। दोस्तों, मैं उससे पहले आपको एक छोटी सी जानकारी बता देता हूँ।
तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर एज क्राइटेरिया बता देता हूँ, कितनी साल से कितनी साल तक के मेल और फीमेल कैंडिडेट इसका फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे इस बार आपकी वैकेंसी आते ही। तो यहाँ पर एज की बात करें तो 18 साल से लेकर 25 साल, जी हाँ दोस्तों ये है आपके जनरल कैटेगरी, अनरिजर्व कैटेगरी है, उनके युवा है, मेल और फीमेल है, वो 18 साल से लेकर 25 साल तक हो है वो इसका फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। जबकि एस सी एस टी के कैंडिडेट, एस सी और एस टी के कैंडिडेट है वो 30 साल तक इसका फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। जबकि ओबीसी की अगर बात करें तो ओबीसी के कैंडिडेट है वो 28 साल तक इस बार फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। इसमें आपकी वैकेंसी दो पार्टों में देखने को मिलेगी, एक होगी आपके rpf, जी हाँ दोस्तों rpf होगी, एक ऑल इंडिया पुलिस होती है जो रिजर्वेट पुलिस होती है जिसे हम आरपीएसएफ बोलते हैं, मतलब यहाँ पर रेलवे प्रोटेक्शन सिक्योरिटी फोर्सेज जो रेलवे में यहाँ पर मूवमेंट करती रहती है, और rpf होती है वो अलग अलग जो रेलवे सुरक्षा के जो यहाँ पर थाने होते हैं उनमें काम करती है, जबकि आरपीएसएफ एक रिजर्व बटालियन होती है जो मूवमेंट करती रहती है। दोस्तों यहाँ पर आपकी जो वैकेंसी आएगी उसमें यहाँ पर ओनली फॉर दसवीं पास, अगर आप दसवीं पास हो तो आप इस भर्ती का फॉर्म अप्लाई कर पाओगे। जो आपके परसेंटेज क्वालिफिकेशन है, परसेंटेज क्राइटेरिया है, वो इसमें नहीं रखा जाएगा। परसेंटेज आपके चाहे कितने ही हो, आप दसवीं पास होना चाहिए, आप इस रेलवे की भर्ती का फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। दोस्तों यहाँ पर पूरी जानकारी मैं आपको बताता हूँ। इसमें सबसे पहले आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट ही होने वाला सीबीटी टेस्ट होगा और इसमें आपको 90 मिनट का समय मिलेगा और 90 मिनट का समय मिलेगा जिसमें आपका सिलेबस मैं बता देता हूँ। जनरल अवेयरनेस आएगी आपके, जिसमें आपके साइंस, उसके साथ ही अर्थमेटिक, जनरल इंटेलिजेंसी और रीजनिंग के क्वेश्चंस आपको पूछे जाएंगे। उसके अलावा दोस्तों फिजिकल आपका जो रिटर्न होगा, रिटर्न में क्वालिफाई होने वाले कैंडिडेटों का फिजिकल होगा और रेलवे का जो फिजिकल होता है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है, मतलब जिसका लेवल है वो काफ़ी अच्छा होता है। यहाँ पर पीटी और पीएमटी की बात करें तो 1600 मीटर की रनिंग होती है मेल कैंडिडेट की, जिसमें उनको समय दिया जाता है पाँच मिनट और पैंतालीस सेकेंड। पाँच मिनट और पैंतालीस सेकेंड में 1600 मीटर की रनिंग करनी होती है। चौदह फीट का लॉन्ग जंप होता है, जी हाँ दोस्तों चौदह फीट का लॉन्ग जंप होता है और तीन नौ उनका हाई जंप होता है। फिजिकल में पिछली भर्ती की अगर बात करें तो फिजिकल में काफ़ी ज़्यादा संख्या में अभ्यर्थी बाहर हुए थे, क्योंकि दोस्तों फिजिकल में सबसे ज़्यादा रेलवे में बाहर होते हैं, क्योंकि 1600 मीटर 5 मिनट 45 सेकंड में रनिंग बहुत ही कम कैंडिडेट होते हैं ऐसे जो क्वालिफाई कर पाते हैं। तो ऐसे में दोस्तों फाइनल मेरिट लिस्ट है वो रेलवे की नहीं बढ़ती है। अगर आप कट ऑफ में शामिल हो जाते हो और आप अगर फिजिकली क्वालिफाई हो जाते हो तो आपको रेलवे में भर्ती होने से कोई नहीं रोक सकता। उसके बाद में दोस्तों फिजिकल जिन अभ्यर्थियों को कंप्लीट हो जाता है उनका उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपका कंप्लीट होने के बाद में आपका मेडिकल एग्जामिनेशन होता है। जी हाँ दोस्तों, मेडिकल एग्जामिनेशन के बाद में फाइनल मेरिट लिस्ट के आधार पर आपका चयन कर लिया जाता है और जो रेलवे की आपकी वैकेंसी आती है rpf और आरपीएसएफ।
उसकी वैकेंसी आपके जोन वाइज आती है। आप कौन से जोन से फॉर्म अप्लाई करोगे? अगर आप नॉर्थ वेस्ट जोन से अप्लाई कर रहे हो तो वहीं पे आपको जॉब भी वहीं पे करनी होगी। जी हाँ दोस्तों, ये ओनली फॉर आरपीएफ के लिए लागू है, जबकि आरपीएसएफ है वो ऑल इंडिया मूवमेंट करती रहती है हर जगह। जैसा चार साल दिल्ली है तो उसके बाद अगली चार साल वो उत्तर प्रदेश चली जाएगी, मतलब ऐसे मूवमेंट करते रहती है, क्योंकि इसका जो काम होता है वो प्रोटेक्शन की जो सिक्योरिटी देना होता है और ट्रेनों में ये मूवमेंट करती रहती है। दोस्तों बहुत ही अच्छा जॉब है रेलवे की। अगर आप भी तैयारी कर रहे हो आरपीएफ की, आरपीएसएफ की, तो आपके लिए इससे बड़ा मौका और कई आपको लिए नहीं हो सकता, क्योंकि लगातार इंतजार हो रहा था कि कब तक वैकेंसी आएगी। अब मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो बहाली में इस बार पहली बार महिलाओं के लिए सीटें भी रहेगी सुरक्षित। 50% सीटों को पहले ही यहाँ पर रिजर्वेट कर दिया गया है फीमेल कैंडिडेट के लिए, क्योंकि रेलवे की सुरक्षा को देखते हुए फीमेल कैंडिडेटों की वैकेंसी को ज़्यादा बढ़ावा दिया जा रहा है, क्योंकि फीमेल कैंडिडेट है वो, वो रेलवे में बहुत ही कम है। ऐसे में सरकार की तरफ से, रेलवे की तरफ से 50% वैकेंसी जो आपकी अठारह हज़ार की वैकेंसी है उनका 50% वैकेंसी फीमेल जो कैंडिडेट है उनके लिए यहाँ पर रिजर्वेट रखी गई। मतलब 9000 वैकेंसी अकेले फीमेल कैंडिडेट की है, जबकि 9000 वैकेंसी जो मेल कैंडिडेट की है। दोस्तों जो आपकी ये वैकेंसीज है ये आपकी डिस्ट्रीब्यूट रहेगी अलग-अलग जोन के हिसाब से, कि अलग-अलग जोन में अलग-अलग आपकी वैकेंसी होगी और अलग-अलग जोन की अलग-अलग ही आपकी कट ऑफ रहती है। तो दोस्तों ये थी एक मेरे द्वारा दी गई छोटी सी जानकारी। जानकारी अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पे अगर आप पहली बार आए हो तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लें। साथ में कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें जरूर बताएं कि आप कौन से राज्य से बिलोंग करते हो, ताकि आपके राज्य का भी कोई भी नया रिक्रूटमेंट आए तो उसकी जानकारी भी आप तक सबसे पहले पहुंचते रहे। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।